सो वेलकम बैक मेरे देश के भविष्य। आज है नाइन्थ स्टैंडर्ड में motion का वीडियो नंबर फोर। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस होने वाला है आज। आज हम equations बनाना सीखेंगे और मेरी बात मानो ये तीन equations जो आज हम सीखने वाले हैं ये हमको बहुत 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 ज़्यादा यूज में आने वाला है। इवन इलेवेंथ ट्वेल्थ में भी काम लगेगा, इलेवेंथ ट्वेल्थ में भी काम लगेगा। और आज जो आप derivation सीखने वाले हो इन तीन equations का, ये derivation सेम टू सेम आपको फिर से इलेवेंथ स्टैंडर्ड में आने वाला है। अगर यहाँ कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए तो इलेवेंथ स्टैंडर्ड में आपके मजे ही मजे हैं, ठीक है। तो ध्यान से देखना, अच्छे से समझना। उसके पहले एक एडवाइस कि अगर पिछली वीडियो नहीं देखी है, ठीक है, तो पहले वो देखो तब ये देखना, अदरवाइज कोई मीनिंग नहीं है। हाँ, अगर आपने कहीं और से देखा हुआ है, आपने सीखा हुआ है, अगर आपको ग्राफ्स क्लियर हैं, ग्राफ्स पे पता चल जाता है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ क्लियर है, डिस्टेंस टाइम ग्राफ क्लियर है, ठीक है, उसके डेटास किस तरह से एनालाइज करते हैं वो क्लियर है, देन इट्स फाइन, आप ये वीडियो देख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। But but in case you are not clear with the graphs, then watching this video will be completely useless, right? So let's begin with the topic. ज्यादा बकवास नहीं करते, मुद्दे पे आते हैं। तो ये ग्राफ एक्सप्लेन करने के पहले, ठीक है, थोड़ा सा आपको मैं एक एक्स्ट्रा चीज और बता दूं जो मैंने पिछले वीडियो में नहीं बताया था, जो ग्राफ्स में हमने डिस्कस नहीं किया था, ठीक है। तो वो क्या था, देखो, अगर कोई वेलोसिटी टाइम ग्राफ दिया हुआ है आपको, ठीक है, ये कैसा ग्राफ है, वेलोसिटी टाइम ग्राफ, ठीक है, इसमें कुछ ग्राफ इस तरह का बन रहा है, ठीक है। अब अगर आपको याद हो वीडियो अच्छे से तो देखो, ये है हमारा इनिशियल वेलोसिटी जिसे हम यू से डिस्क्राइब करते हैं, ये है हमारा फाइनल वेलोसिटी, यहां पर हमारा फाइनल वेलोसिटी आएगा, ये हमारा इनिशियल वेलोसिटी, ठीक है। अच्छा, और ये क्या बताएगा, ये क्या बता रहा है, जीरो टाइम, राइट, यहाँ पर जीरो है ना, यहाँ वेलोसिटी भी जीरो टाइम भी ओरिजिन है, ठीक है, तो वेलोसिटी और टाइम दोनों यहाँ जीरो होता है। तो इस जीरो पर वेलोसिटी u है, यानी ये इनिशियल वेलोसिटी, और यहाँ कोई टाइम हम ले लेते हैं t, उस t टाइम पर वेलोसिटी है v, बराबर है। अगर इस ग्राफ से, वेलोसिटी टाइम ग्राफ से आपको डिस्प्लेसमेंट पता करना है, क्या पता करना है, डिस्प्लेसमेंट। वेलोसिटी टाइम ग्राफ से हम डिस्प्लेसमेंट पता कर सकते हैं, एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ से हम वेलोसिटी पता कर सकते हैं, बराबर है। समझ में आ रहा है क्या कह रहा हूं? देखो, बेसिकली हमने तीन चीजें देखी हैं, डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी और टाइम, ठीक है। चलो डिस्प्लेसमेंट को या डिस्टेंस को डी से दिखाते हैं। डिस्प्लेसमेंट, वेलोसिटी, टाइम, ये तीन चीजें हम पूरे चैप्टर में खास करके इन तीन चीजों पे हमारा फोकस है। और एक और है एक्सेलरेशन है, चलो वो भी लिख लेते हैं, ठीक है। तो अगर, अगर आपको वेलोसिटी टाइम ग्राफ दिया हुआ है तो उसमें से आप डिस्प्लेसमेंट निकाल सकते हो। क्या निकाल सकते हो? डिस्प्लेसमेंट निकाल सकते हो, ठीक है। और अगर आपको एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ दिया है तो आप उसमें से वेलोसिटी निकाल सकते हो, बराबर है।
वेलोसिटी टाइम ग्राफ है तो डिस्प्लेसमेंट निकाल सकते हो और एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ दिया है तो आप वेलोसिटी निकाल सकते हो। कैसे वो बताता हूं। देखो ये मेरा वेलोसिटी टाइम ग्राफ है, ठीक है। अब ग्राफ कुछ इस तरह का बन रहा है, ये एंड को ना पूरा यहां तक नीचे एक्सटेंड कर लो, तो ये जो एरिया बनेगा आपका, ये जो एरिया बनेगा ना इसका, इस फिगर का जो एरिया बनेगा, ये एरिया आपको डिस्प्लेसमेंट देगा। क्या देगा? डिस्प्लेसमेंट देगा। क्लियर है क्या कह रहा हूं, समझ में आ रहा है? ग्राफ जो बन रहा है मेरा, ग्राफ को एंड टू एंड में पूरा नीचे तक खींच देता हूं, तो ये जो क्लोज्ड फिगर बन रहा है इसका जो एरिया निकालोगे आप, वो एरिया होगा आपका डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। अब बोलोगे एरिया की यूनिट होती है मीटर पर आ, मीटर स्क्वायर और डिस्प्लेसमेंट की यूनिट होती है मीटर, तो कैसे मिलेगा? तो भाई मीटर स्क्वायर के हिसाब से नहीं जाना है, जो एरिया की यूनिट आ, जो भी मतलब वैल्यू मिल रही है हमको, ठीक है। सपोज 50 मीटर स्क्वायर मेरा एरिया आ रहा है, इस फिगर का जो एरिया आ रहा है वो 50 मीटर स्क्वायर है, तो डिस्प्लेसमेंट हम कितना लिखेंगे? 50 मीटर लिखेंगे, ठीक है। इसके पीछे भी कॉन्सेप्ट है, ठीक है, वो देखता हूं अगर मूड हुआ बीच बीच में समझा दूंगा, और नहीं तो फिर क्योंकि एक्चुअली हाँ ठीक है समझा दूंगा, चलो ना समझा दूंगा, टेंशन मत लो। कैसे, चलो अभी समझा देता हूं, बाद में क्यों समझाना। देखो क्यों ऐसा मिलता है, ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ है, राइट, है ना। वेलोसिटी होता है क्या? डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, यही होता है ना, वेलोसिटी डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम होता है। ये टाइम आप ले जाके वहां मल्टीप्लाई कर दो तो डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा? वेलोसिटी इंटू टाइम होगा, राइट, यही होगा ना। अच्छा, एरिया क्या होता है? दो लेंथ को मल्टीप्लाई करने से एरिया मिलता है। अगर रेक्टेंगल की बात करें तो length into length into breadth, और अगर स्क्वायर की बात करें तो लेंथ इंटू लेंथ, यही होता है ना। दो लेंथ को आप मल्टीप्लाई करते हो तो आपको एरिया मिलता है, यही होता है ना। किसी भी फिगर का आपको एरिया निकालना है, ठीक है। पाई आर स्क्वायर करते हैं हम, है ना, सर्कल का एरिया, उसमें भी दो रेडियस है, राइट, दो रेडियस मल्टीप्लीकेशन में आता है तभी तो आर स्क्वायर होता है, तो दो लेंथ का मल्टीप्लीकेशन होता है तो एरिया मिलता है। तो इस फिगर का एरिया भी हमको कैसे मिलेगा? दो लेंथ का मल्टीप्लीकेशन करने से। कैसे? दो लेंथ का मल्टीप्लीकेशन से। तो एक लेंथ यहां पर वेलोसिटी हो जाता है और एक लेंथ यहां पर टाइम हो जाता है। समझ में आ रहा है क्या कह रहा हूं मैं? एक लेंथ हमारा वेलोसिटी हो जाता है, एक लेंथ हमारा टाइम मिलता है, ठीक है। तो ये दोनों लेंथ को मैं मल्टीप्लाई करूं वेलोसिटी इंटू टाइम, तो मुझे क्या मिलता है? एरिया, है ना, एरिया मिलता है ना। एक लेंथ एक लेंथ, इन दोनों लेंथ को मल्टीप्लाई करूंगा तो इसका एरिया मिलेगा। अप्रॉक्सीमेटली समझ लो, ऐसा कंप्लीटली नहीं, अप्रॉक्सीमेटली। ये और ये मल्टीप्लाई करूंगा दो लेंथ को तो मुझे ये एरिया मिल जाएगा, है ना। अच्छा, तो एक है वेलोसिटी, एक है टाइम, और वेलोसिटी और टाइम को एक्चुअली मल्टीप्लाई करने से डिस्प्लेसमेंट भी तो मिलता है, इसीलिए इसका एरिया निकालने से हमको डिस्प्लेसमेंट मिल जाता है। समझ में आ रहा है? वैसे ही देखो, अगर मैं एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ की बात करूं, ठीक है, ये मेरा एक्सेलरेशन इधर है और ये मेरा टाइम ग्राफ इधर टाइम है, तो ये एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ है। अगर मैं इसका फिगर पूरा ले लूँ, कवर कर लूँ ये, ठीक है, इस ग्राफ के नीचे का, ऊपर का नहीं लेना है, ग्राफ के नीचे की तरफ, ये ग्राफ का जो फाइनल जो हमारा ग्राफ आ, मतलब बन रहा है उसके नीचे का जो एरिया लेंगे हम, ठीक है, ये पूरा एरिया मुझे क्या दे देगा? वेलोसिटी दे देगा। कैसे? तो देखो, ये एक लेंथ है, ये एक लेंथ है, या ये एक लेंथ है, ये एक लेंथ है, कोई भी एक लेंथ ले लो। चलो ये लेंथ और ये लेंथ, ये लेंथ मेरा कितना टाइम है, ये लेंथ मेरा क्या है?
ये क्या दे रहा है इस तरफ? एक्सेलरेशन देता है ना, तो एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन और टाइम को मल्टीप्लाई करके क्या मिलता है आपको? वेलोसिटी मिलती है, पक्का वेलोसिटी मिलती है। क्यों? क्यों? वैसे भी हमको पता है acceleration is velocity upon time होता है, है ना। तो एक्सेलरेशन इंटू टाइम क्या होगा? वेलोसिटी होगा। यानी आपने ये और ये मल्टीप्लाई किया, ये एरिया निकाला तो आपको क्या मिला? वेलोसिटी मिला। समझ में आ रहा है क्या कह रहा हूं मैं? पक्का समझ में आ रहा है? वैसे यहां पर है दो लेंथ, इन दोनों लेंथ को मल्टीप्लाई किया, एक लेंथ है मेरा वेलोसिटी, एक लेंथ है मेरा टाइम, दोनों को मैंने मल्टीप्लाई किया तो मुझे क्या मिलता है? ये एरिया मिलता है, राइट। और एक्चुअली में वेलोसिटी इंटू टाइम्स हमको क्या मिलता है? डिस्प्लेसमेंट मिलता है, यानी कि इसका जो एरिया है वो डिस्प्लेसमेंट है। ठीक है, चलते हैं आगे। यहां पर आते हैं अपन ग्राफ पर। इस ग्राफ को थोड़ा डिटेल में समझाता हूं आपको। देखो तो ग्राफ के डेटाज मैंने नहीं लिखे हैं तो मैं डेटाज लिख देता हूं। ये है, अ, वेलोसिटी दे रहा है यहां पर इन मीटर पर सेकेंड, यहां हमको मिल रहा है टाइम इन सेकेंड्स। ठीक है, अच्छा ये टाइम यहां जीरो है और यहां वेलोसिटी भी जीरो है, राइट। लेकिन, लेकिन अगर मैं ग्राफ को एनालाइज करूं, ये जो मेरा ग्राफ है मैं इसको अगर एनालाइज करूं तो जीरो को जीरो टाइम पर वेलोसिटी की कुछ वैल्यू है। अगर ये ग्राफ ऐसा होता, ऐसा, ठीक है, यहीं से जो ओरिजिन से स्टार्ट हो रहा होता, तो जीरो टाइम पर वेलोसिटी भी कितनी थी? जीरो थी। लेकिन अगर ग्राफ ऐसा है तो जब टाइम जीरो है तो ये ग्राफ यहाँ तो टच नहीं कर रहा है ना, वेलोसिटी यहाँ नहीं आ रही है ना, वेलोसिटी कहाँ ऊपर है, राइट। तो वेलोसिटी की कुछ वैल्यू है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ वेलोसिटी जीरो नहीं है। तो जीरो टाइम पर वेलोसिटी की कुछ वैल्यू है जिसको मैंने नाम दे दिया यू, उसकी वैल्यू ले ली मैंने यू, इनिशियल वेलोसिटी, ठीक है। अच्छा अब मैं थोड़ा आगे जाऊं, टाइम बीत रहा है, राइट, टाइम के साथ ग्राफ में चेंज आ रहा है, राइट। मैं इधर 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 पहुंचा, ठीक है, इसके करस्पॉन्डिंग अगर देखूं मैं, इस टाइम पर कुछ वेलोसिटी है, राइट, उस वेलोसिटी को एक्सटेंड करें तो कुछ ऐसा बनेगा क्या? यहां पर वेलोसिटी आएगी क्या? आएगी कि नहीं आएगी, सच बताना, पक्का आएगी? ये थोड़ा टेढ़ा हो गया, ठीक है। जीरो टाइम पर वेलोसिटी थी कितनी? यू। आप आगे बढ़े, टाइम बीतता गया, टाइम बीतता गया, टाइम कितना हो गया? टी टाइम हो गया, ठीक है। तो टी टाइम पर एक्सटेंड किया इसको, हमने ऊपर चेक किया तो वेलोसिटी कितनी मिल रही है मुझे? वी मिल रही है, बराबर है। जीरो पर वेलोसिटी यू, टी पर वेलोसिटी कितनी है? वी है, ठीक है। अच्छा इतना क्लियर है तो उसके बाद आगे की चीजें धीरे धीरे पता चलेगी। तो हमको इस ग्राफ की मदद से ना तीन इक्वेशंस लानी है। कितनी? तीन इक्वेशन। वो तीन इक्वेशंस क्या है? एक है v equals to u plus a t, दूसरी इक्वेशन है s equals to u t plus half a t square. ये s स्पीड नहीं है, ये s डिस्प्लेसमेंट है, या आप कह सकते हो, हाँ डिस्प्लेसमेंट ही बोलो चलो फिलहाल के लिए। और तीसरी इक्वेशन जो हमारी आएगी वो आएगी two A S equals to V square minus U square. ये जो है ये है रिलेशन बिटवीन, किसका रिलेशन है ये?
वेलोसिटी एंड टाइम। ये है relation between position and time, ये है रिलेशन बिटवीन वेलोसिटी, v ही लिख दो चलो पूरा लंबा क्या, v एंड पोजीशन। समझ में आया क्या हुआ? देखो तीन चीजें हैं, वेलोसिटी, टाइम और पोजीशन, ठीक है। तो पहला वाला वेलोसिटी टाइम का रिलेशन देता है, दूसरा इक्वेशन पोजीशन और टाइम का रिलेशन देता है, ठीक है। वेलोसिटी टाइम का हो गया, पोजीशन टाइम का हो गया, वेलोसिटी पोजीशन का बचा था, तो तीसरा इक्वेशन देता है वेलोसिटी और पोजीशन का रिलेशन, ठीक है। इसको ऐसा first equation, second equation, third equation करके याद नहीं करने का, ठीक है। नॉर्मली ये सीक्वेंस फॉलो होता है, तो कई बार लोग इसको फर्स्ट वाली motion की फर्स्ट इक्वेशन बताओ, motion की सेकंड इक्वेशन बताओ, motion की थर्ड इक्वेशन बताओ, ऐसा लोग बोलते हैं, ठीक है। But that is not technically correct, ठीक है, टेक्निकली इनकरेक्ट है वो, ठीक है। ऐसा कुछ फर्स्ट सेकंड थर्ड नहीं होता भाई, ठीक है। V equals to u plus at, relation between velocity and time, s equals to ut plus half at square is the equation for relation between position and time, and 2as equals to v square minus u square is relation for velocity and position. ये तीन इक्वेशन मतलब बोल दूं तुम्हारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है, motion चैप्टर आएगा ही नहीं अगर ये तीन इक्वेशन नहीं आई, एक न्यूमेरिकल ढंग से सॉल्व नहीं होगा। इसके पहले जो, आ, हमने पिछले वीडियोस में कुछ एक दो लल्लू लल्लू एग्जाम्पल्स लिए थे ना, वो नहीं पूछने वाला है कोई तुमसे, ठीक है। इतने इजी इजी क्वेश्चन नहीं पूछने वाले हैं, ठीक है। ज्यादातर क्वेश्चन इसी पर बेस्ड आएंगे, और ये इक्वेशन का अगर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा चैप्टर रुलाता रहेगा, ठीक है। यही चैप्टर ने इसके बाद वाला चैप्टर भी रुलाएगा, ठीक है, ग्रेविटेशन भी रुलाएगा, ठीक है। तो भाई तीन इक्वेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, समझे। अच्छा, तो अब शुरू करते हैं इसका अपन derivation. सबसे पहले अपन पहला वाला इक्वेशन derive करेंगे। तो पहला जो इक्वेशन है relation between velocity and time, वो बहुत ही आसान है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। बहुत से बच्चे इसको रट्टा मारने की कोशिश करते हैं और उसमें ढेर हो जाते हैं। रट तो लेते हैं, थोड़े टाइम के लिए याद रहता है, फिर एग्जाम के टाइम फिर से वापस से रटना पड़ता है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है, लिख लिख के प्रैक्टिस करना पड़ता है। समझ लिया ना, एक बार अच्छे से समझ लिया ना, खुद बनाओ, खुद लिखोगे, ऐसे ही हो जाएगा दो मिनट के अंदर। चलो तो देखते हैं। तो देखो पहला इक्वेशन कैसे derive करेंगे हम। हमको यहाँ जो डेटास दिख रहे हैं इसमें से हम स्टार्ट करेंगे। देखो वी यू ए टी, तो सिंपल सा एक फंडा याद रखना है, यहाँ स्टार्ट करना है किससे हमको, ए से। किससे स्टार्ट करना है, ए से। तो एक्सिलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है मुझे बताओ। हमने डिस्कस किया था एक्सेलरेशन क्या होता है, फाइनल वेलोसिटी है ना, माइनस इनिशियल वेलोसिटी है ना, डिवाइड बाय क्या था हमारा, टाइम ड्यूरेशन, जो टाइम लगा था, राइट। तो या फिर अपन ऐसा भी लिख सकते थे final time minus initial time, हम ऐसा भी लिख सकते हैं, या खाली टाइम ड्यूरेशन भी लिख सकते हैं। अगर खाली टी लिखा है मतलब जितना टाइम बीता, ठीक है, और T F minus T I लिखने का मतलब क्या, जितना टाइम लास्ट में दिख रहा था और जितना motion स्टार्ट हुआ जो टाइम दिख रहा था वो, मतलब दस बज के दस मिनट पर motion स्टार्ट हुआ, दस बजकर बीस मिनट पर motion खत्म हो गया, तो दस बजकर बीस मिनट जो टाइम है वो टी एफ है, और जब स्टार्ट हुआ दस बजकर दस मिनट पर जब टाइम, जब motion स्टार्ट हुआ था वो टी आई है, तो दोनों को माइनस करोगे तो कितना आएगा, दस मिनट आएगा, बराबर है। और अगर खाली टी लिखते हैं तो अपन डायरेक्टली दस मिनट ही डालेंगे, ठीक है, तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ओवरऑल मतलब वहां पर सेम ही निकलेगा। दो लिखा है मतलब जो टाइम हो रहा है घड़ी के हिसाब से वो डालना है, और खाली एक टी लिखा है मतलब जितना टाइम बीता है वो लिखना है। क्लियर है? अच्छा, तो चलो इस हिसाब से मैं लिख देता हूं। तो फाइनल वेलोसिटी यानी कितनी है फाइनल वेलोसिटी यहां पर हमारी v है, माइनस इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, u है, बराबर है। अच्छा, T F minus T I, final velocity, जो फाइनल वेलोसिटी पहुंची थी वो कितने टाइम पर थी, फाइनल वेलोसिटी को यहां देखा तो इसका टाइम कितना आ रहा है t, right, minus initial velocity ये है ना, ये कितने टाइम पर थी, नीचे खींच के देखो कितना टाइम था उस टाइम, जीरो था, है ना। तो इसको अपन लिख सकते हैं v minus u by t equals to a, ये t यहां आके मल्टीप्लाई हो जाएगा तो a t equals to v minus u, ठीक है। ये u को वहां भेज देते हैं अपन, तो कितना हो जाएगा, u प्लस में जाएगा ना वहां पर, यहाँ माइनस में था तो वहां जाके प्लस हो जाएगा, u plus a t equals to v, ठीक है। तो इसको सिस्टमेटिकली अगर अरेंज करके लिखें तो v equals to u plus a t, पहला इक्वेशन आ गया, बहुत आसान है, है ना, एकदम लल्लू झप्पू है, ठीक है। इसको अपन ना इलेवेंथ में पढ़ेंगे थोड़ा तो और अच्छे से पढ़ेंगे, स्लोप लेके पढ़ेंगे, ठीक है। बट मैं अभी आपको स्लोप लोप के कंफ्यूजन में नहीं डालना चाहता, खाली फोकट ज़्यादा मतलब एक्स्ट्रा बताने लग जाऊंगा ना तो बच्चे बोर हो जाते हैं, बच्चों को लगता है अरे यार ये क्या ज़्यादा ही कुछ स्मार्ट बना रहा है हमको, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट इक्वेशन पे, जहां अब दो इक्वेशन जो है इसमें थोड़ी सी मेहनत लगेगी हमको, इसमें तो कोई खास मेहनत नहीं लगी। अच्छा हाँ, लेकिन ये इक्वेशन का यूज जरूर पड़ेगा, तो इस इक्वेशन को ना हम यहाँ साइड में लिख लेते हैं, ठीक है, v equals to u plus a t, oh sorry, ठीक है, ये इसको साइड में लिख कर रख देते हैं क्योंकि काम लगेगा। अच्छा, सेकेंड इक्वेशन जो मैंने लिखी थी, मैंने क्या बताया था, वो क्या देता है, रिलेशन किसके बीच में देता है, पोजीशन और टाइम का रिलेशन देता है, ठीक है। S equals to U T plus half A T square, वो derive करना है हमको, ठीक है। अच्छा, उसके लिए हम क्या करेंगे, देखो यहां आपको एक चीज याद रखनी है कि अब आपको क्या करना है, यहां पे एरिया निकालना है। क्यों, मैंने आपको क्या बताया था कि अगर आपको डिस्प्लेसमेंट निकालना है तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ में का अगर आप एरिया निकाल लेते हो तो आपको मिल जाता है क्या, पोजीशन, यानी कि डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। पोजीशन कहने का मतलब इनिशियल पोजीशन के रेस्पेक्ट में फाइनल पोजीशन में क्या चेंज आया है वो, ठीक है। अपन कह लेते हैं यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट, चलो कंफ्यूजन नहीं करेंगे। डिस्प्लेसमेंट चाहिए, कैसे मिलेगा डिस्प्लेसमेंट, ग्राफ का एरिया निकालो, ठीक है, और वो भी किस तरफ, ऊपर की तरफ कि नीचे की तरफ, नीचे की तरफ, ठीक है। जो ये ग्राफ बन रहा है मेरा, इसके नीचे का एरिया मैं निकाल दूंगा, मुझे मिल जाएगा डिस्प्लेसमेंट। मानते हो बात को, पक्का मानते हो तो चलो एरिया निकालेंगे। एरिया निकालने के लिए दो तरीके हैं अपने पास, ठीक है।
और इस, इस इक्वेशन के लिए भी और अगली जो इक्वेशन derive करनी है उसके लिए भी, दोनों इक्वेशंस के लिए हमको एरिया ही निकालना है, ठीक है। और दो मेथड हैं एरिया निकालने के, तो एक मेथड से एरिया निकालोगे तो एक इक्वेशन derive हो जाएगी और दूसरे मेथड से एरिया निकालोगे तो दूसरी इक्वेशन derive हो जाएगी। कुछ एक्स्ट्रा लर्न करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक ही चीज याद रखना है, एरिया निकालना है। एरिया कैसे निकालेंगे? दो मेथड से। एक मेथड से निकालोगे तो एक इक्वेशन आएगी, दूसरे मेथड से निकालो दूसरी इक्वेशन बन जाएगी, काम हो गया। एक तो ऑलरेडी निकाली थी, दो निकाल ही रहे हो, तीन ही निकालनी थी, तो चलो शुरू कर देते हैं अपन। कैसे करेंगे देखो, तो इसका हमको निकालना है एरिया। एरिया निकालने के लिए हम क्या करेंगे, तो ये जो फिगर दिख रहा है आपको, देखो ये अजीबो गरीब फिगर दिख रहा है, इसको हम पहले नाम दे देते हैं। कैसे नाम देंगे, देखो ये ओ है ना, अच्छा यहां जहां यू लिखा था इसको अपन लिख देते हैं क्या, चलो ए लिख देते हैं, ए, यहां लिख देते हैं अपन बी, इसको दे देते हैं सी, इसको नाम दे देते हैं डी, ठीक है। अच्छा, तो ये जो फिगर बन रहा है मेरा, जिसका मुझे एरिया निकालना है, वो क्या फिगर होगा, ओ ए सी डी, बराबर है, O A C D, clear है। तो इसका मुझे एरिया निकालना है, कैसे निकालेंगे, तो मैं क्या करता हूं, यहां से एक लाइन और खींच देता हूं। इससे क्या होगा, ये जो फिगर है ये दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा। एक मिल गया हमको ट्रायंगल, है ना, और एक मिल गया हमको रेक्टेंगल। तो हम ट्रायंगल और रेक्टेंगल का एरिया बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं, है ना। फॉर्मूला है हमारे पास ट्रायंगल का, हाफ बेस इंटू हाइट, और रेक्टेंगल का लेंथ इंटू ब्रेड्थ, ठीक है। अच्छा, तो ये जो हमने खींचा है ये लाइन स्ट्रेट, इसको भी कुछ यहाँ पर, आ, ये और ये दो दोनों जहाँ टच हो रहे हैं उसको भी कुछ नाम दे देते हैं अपन, चलो ई नाम दे देते हैं अपन, ठीक है। क्या नाम दे दिया, ई। तो अब आपके पास पूरा फिगर का एरिया निकालने के लिए दो एक्स्ट्रा फिगर आ गए, मतलब ये दो पार्ट में डिवाइड हो गया, ठीक है, दो पार्ट्स में डिवाइड हो गया, उसमें एक ट्राइंगल है और एक रेक्टेंगल है। ट्राइंगल है हमारा ए ई सी, इसका एरिया निकालना है, और रेक्टेंगल है हमारा ओ ए ई डी, इसका एरिया निकालना है, ठीक है। तो चल तो, अ, शुरू कर देते हैं अपन। अपन को निकालना है एरिया ऑफ, किसका एरिया निकालना था अपन को, ओ ए सी डी, ठीक है, O A C D, right, O A C D, ये पूरा है, इसका एरिया निकालना था। इसका एरिया अपन को कैसे मिलेगा, अपन ने इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है, इक्वल्स टू एरिया ऑफ किसका area, A C E, triangle A C E का एरिया प्लस एरिया ऑफ किसका area, rectangle O A E D का, क्लियर है। अच्छा, ए सी ई का एरिया क्या होगा, हाफ बेस इंटू हाइट, तो बेस इसका क्या है, सी ई, या आप इसको बेस इसको हाइट ले सकते हो, इसको बेस इसको हाइट ले सकते हो, किसी को भी ले सकते हो, इसमें ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो चलो अपन लिख लेते हैं, बेस ए ई को लिख लेता हूं इस बार, चलो बेस इंटू हाइट, हाइट कितना है हमारा ई सी, प्लस रेक्टेंगल के लिए क्या करेंगे, लेंथ इंटू ब्रेड्थ होता है ना एरिया। अच्छा, तो एक हो गया length O A into breadth कितना हो गया मेरा ओ डी, चलेगा ना, लेंथ ब्रेड्थ, या इसको लेंथ इसको ब्रेड्थ बोलो चलता है, कोई भी कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। हाफ ए ई कितना है हमारा भाई, ये ए ई की वैल्यू कैसे मिलेगी मुझे, देखो ये ए ई ओ डी के बराबर है क्या, रेक्टेंगल ही है ना, इस ट्रायंगल के लिए ओ ए ई नाम है, राइट, और ये ए ई इस रेक्टेंगल का भी तो पार्ट है, ठीक है, और वो ए ई किसके बराबर होगा, इसके बराबर होगा। अच्छा, और इसका मेजरमेंट कितना होगा, ये जीरो है और यहाँ पर टी है वैल्यू, ठीक है। अच्छा, एक ग्राफ देखो, ये ग्राफ में यहाँ जीरो वैल्यू है, यहाँ टू फोर सिक्स एट, ठीक है, चलो बीच में सेवन भी है कहीं, वो भी लिख दिया अपन ने। अब मुझे बताओ, यहाँ वैल्यू फोर है और यहाँ वैल्यू सेवन है, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस कितना है, कितना डिस्टेंस है, कितना डिस्टेंस है, ये सेवन में से फोर माइनस कर दोगे थ्री मिल जाएगा क्या। अच्छा, इसके और इसके बीच में डिस्टेंस निकालना है, टू और सिक्स के बीच में, कैसे मिलेगा मुझे, ये सिक्स में से टू माइनस कर दोगे तो कितना आएगा, फोर आएगा, यानी कि ये जो डिस्टेंस है कैसे मिलेगा, इसमें से ये माइनस करने से मिलता है, राइट। तो मुझे ये डिस्टेंस कैसे मिलेगा, इसमें से ये माइनस करने से, यानी कि टी में से जीरो माइनस करूंगा तो क्या आएगा, ये वैल्यू टी आएगा क्या, पक्का। तो चाहे मैं ओ डी बोलूँ चाहे मैं ए ई बोलूँ, दोनों की वैल्यू कितनी होगी मेरी, टी होगी, तो उसकी जगह मैंने लिख दिया क्या, टी, राइट। अब ई सी चाहिए, ये रहा ई सी, ये मुझे कैसे मिलेगा, तो इसकी वैल्यू मैं कैसे निकालूंगा, इसमें से ये माइनस कर दूंगा तो ये लेंथ मिल जाएगा। अच्छा, तो ये मुझे कैसे मिलेगा, देखो यहाँ क्या वैल्यू है, वी है, और यहाँ क्या वैल्यू है, यू है, तो वी माइनस यू करूँगा तो ये वाला लेंथ मिल जाएगा मुझे। तो यहाँ ई सी की जगह लिख देंगे अपन क्या, वी माइनस यू. क्यों अब ई सी की जगह लिख रहे हो, क्योंकि भाई देखो इसमें देखो ई सी के सामने ए बी, ये भी तो पूरा एक रेक्टेंगल बन रहा था ना, तो उस हिसाब से ई सी और ए बी इक्वल है ना, ठीक है। तो चाहे आप ए बी बोलो चाहे आप ई सी बोलो, दोनों का मेजरमेंट कितना होगा, सेम होगा, और मेजरमेंट कितना है, वी माइनस यू, ठीक है, क्लियर है। अब चलते हैं अपन ओ ए और ए डी की वैल्यू निकालनी है। तो ये रहा ओ ए, ये कैसे मिलेगा मुझे लेंथ, इसमें से ये माइनस करेंगे तो यहाँ यू है और यहाँ जीरो है, तो यू माइनस जीरो कितना आएगा मेरा, जीरो, यू माइनस जीरो यानी कि यू ही आएगा। अब ये मत बोलना, आप बोलोगे आप इसको एक बार ओ बोल रहे हो, एक बार इसको आप जीरो बोल रहे हो, ठीक है। अगर मैं देखूं तो ये ओ मैंने ओरिजिन है इसलिए ओ लिखा हुआ है, राइट, और इसके कोऑर्डिनेट्स तो जीरो जीरो ही होते हैं ना, एक्स और वाई कोऑर्डिनेट दोनों जीरो होते हैं इसके, ठीक है, तो इसलिए जीरो ले रहा हूं मैं, इसकी वैल्यू जीरो ले रहा हूं, और अगर मैं फिगर वाइज रीड कर रहा हूं तो उसको ओ बोल रहा हूं, राइट, और अगर वैल्यू लेने की बात कर रहा हूं तो मैं उसको जीरो बोल रहा हूं, ठीक है, तो उसमें कंफ्यूज मत होना। तो ओ ए हो गया हमारा कितना, यू माइनस जीरो यानी कि यू, इसकी वैल्यू कितनी होगी हमारी, यू, और ओ डी तो ये तो है ओ डी, ए ई को भी हमने ओ डी के बराबर ही लिखा था ना यहाँ पर, ठीक है, कितना था, टी था, ये भी कितना है, टी है।
तो देखो इसको कैसे लिख सकते हैं अपन, ये वाला आगे लिख लेते हैं, इसको पीछे लिख लेते हैं, चलेगा, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। वो इसलिए ताकि सिस्टमेटिकली अरेंज और कुछ नहीं, ठीक है, आगे पीछे लिख सकते हैं, इसमें कुछ जैसा ये है ना अभी ऐसा ही सॉल्व कर देंगे तो भी चलेगा, इसमें कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। तो मैं इसको आगे लिख रहा हूँ, प्लस हाफ ये हो गया v minus u into t, ठीक है। अच्छा, इससे क्या मिलता है, एरिया ऑफ OACD हम क्यों निकाल रहे थे, ये एरिया ऑफ OACD यानी इस फिगर का एरिया निकालने से मुझे क्या मिलता, यहां से यहां के बीच के लिए जो डिस्प्लेसमेंट हुआ वही मिलता ना, और वो डिस्प्लेसमेंट को हम कैसे दिखा रहे हैं, एस से। किससे दिखा रहे हैं हम, एस से। तो एस इक्वल्स टू ये आ गया, बराबर है। अच्छा अब देखो, अब यहां देखो, इस इक्वेशन को देखो, ठीक है, इस इक्वेशन को देखो अगर, तो मैं यहां से v माइनस यू, ठीक है, v माइनस यू को क्या लिख सकता हूं, v माइनस यू को मैं ए टी लिख सकता हूं क्या, ये मैंने u यहां ले लिया माइनस में, तो v माइनस यू की वैल्यू क्या होती है, ए टी होती है। तो यहां जहां v माइनस यू है मैं वहां ए टी लिख सकता हूं क्या, है ना। तो यहां लिख दिया मैंने v माइनस यू की जगह पर ए टी, और ये एक टी तो था ही, ठीक है। यहां लिखेंगे अपन क्या, फ्रॉम वन, जो पहली इक्वेशन हमने डिराइव की थी वहां से हमने v माइनस यू को क्या लिख दिया, ए टी लिख दिया। तो ये कितना हो गया अब मेरा, u t plus half a t into t कितना हो जाएगा, ए टी स्क्वायर। तो ये आ गया हमारा एस का वैल्यू, ठीक है, पक्का। क्यों निकाल रहे थे अपन ये एरिया, क्योंकि अपन को पता है कि इस फिगर का जो नीचे का एरिया बनेगा वही एरिया हमारा डिस्प्लेसमेंट देगा। तो मैंने इसका एरिया निकाला और इस एरिया को क्या लिखा मैंने, डिस्प्लेसमेंट। और वो निकालने के लिए मैंने क्या किया, इस फिगर को दो पार्ट्स में डिवाइड किया, ट्रायंगल और रेक्टेंगल, ठीक है। तो ट्रायंगल का area half base into height, rectangle का एरिया लेंथ इंटू ब्रेड्थ। तो ये जो नंबर, मतलब ये जो हमारे लेंथ आ रहे हैं, इनकी हमने यहाँ से वैल्यूज निकाल दी, क्योंकि हमारे वैल्यूज जीरो यू वी इसी फॉर्म में है, तो उस हिसाब से हमने उनकी वैल्यूज निकाल दी और ये सॉल्व करके ये ला दिया, बराबर है। तो ये हो गई हमारी सेकंड इक्वेशन। तो मैंने क्या बताया था, इसी फिगर का एरिया एक मेथड से निकालोगे तो एक इक्वेशन सॉल्व होगी, ठीक है। इसी फिगर का एरिया दूसरे मेथड से निकालोगे तो दूसरी वाली इक्वेशन सॉल्व हो जाएगी। तो अपन फिर से अपन को क्या करना है, अगला जो इक्वेशन है, देखो ये क्या इक्वेशन थी मेरी, ये जो सेकंड इक्वेशन थी, ठीक है, इक्वेशन टू, ये कौन सी इक्वेशन थी, ये था हमारा क्या रिलेशन, किसका रिलेशन था ये, रिलेशन बिटवीन व्हाट, डिस्प्लेसमेंट या फिर पोजीशन बोलो, जो भी बोलो, डिस्प्लेसमेंट एंड व्हाट, टाइम, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट और टाइम का रिलेशन था ये, ठीक है। हालांकि इसमें वेलोसिटी अपीयर करती है, बट बोलने के लिए डिस्प्लेसमेंट और टाइम का रिलेशन बोला गया है, ठीक है। अगली जो इक्वेशन निकालनी है हमको वो क्या निकालनी है, relation between displacement and velocity, ठीक है। पहली थी वेलोसिटी टाइम की रिलेशन निकाल लिया हमने, यहां पर ये निकाला है हमने डिस्प्लेसमेंट और टाइम का रिलेशन, अब निकालेंगे डिस्प्लेसमेंट और वेलोसिटी का रिलेशन, ठीक है। तो फिर से डिस्प्लेसमेंट चाहिए, है ना।
इस वाला जो ये इक्वेशन derive किया इसमें भी डिस्प्लेसमेंट चाहिए था, इसलिए एरिया निकाला था। अगली जो तीसरी इक्वेशन निकालनी है मुझे डिस्प्लेसमेंट वेलोसिटी के रिलेशन वाली, उसमें भी डिस्प्लेसमेंट चाहिए मुझे, तो फिर से मैं एरिया ही निकालूंगा, ठीक है। यानी ये साइड तो मैं सेम ही रख देता हूँ, इसको थोड़ा सा हम चेंज कर लेते हैं। तो इस बार एरिया दूसरे मेथड से निकालना है। पिछले मेथड में हमने क्या किया था, इस फिगर को, ठीक है, दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया था। इस केस में हम इसे दो पार्ट्स में डिवाइड नहीं करेंगे नए वाले केस में, ठीक है। नए वाले केस में हम इसको डायरेक्टली एक फिगर की तरह ही ट्रीट करेंगे, ठीक है। अच्छा, किस तरह का फिगर है ये? एट्थ स्टैंडर्ड ये सब में हमने इसको पढ़ा हुआ है। इस तरह के फिगर को हम ट्रेपेजियम कहते हैं। देख रहे हो, देख रहे हो, ट्रेपेजियम है। कैसे ट्रेपेजियम है भैया? देखो, ई वाला और ई वाला, ये दोनों पैरेलल है, ठीक है, और ये दोनों पैरेलल नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, एक पैरेललोग्राम, सॉरी, एक क्वाड्रिलेटरल जिसके एक पेयर पैरेलल हो और बाकी जो दूसरा वाला पेयर है वो नॉन पैरेलल हो, ठीक है। एक पेयर पैरेलल है, एक पेयर नॉन पैरेलल है, तो उसे हम ट्रेपेजियम कहते हैं, बराबर है ना। ये दोनों देखो पैरेलल है और ये दोनों, ये कैसे जा रहा है कैसे जा रहा है, दोनों पैरेलल नहीं है, तो ये फिगर बन गया हमारा ट्रेपेजियम, ठीक है। तो अपन को क्या चाहिए, एरिया ऑफ ओएससीडी, मतलब अपन को क्या चाहिए, एरिया ऑफ ट्रेपेजियम चाहिए, है ना। और ट्रेपेजियम के एरिया का फॉर्मूला क्या होता है पता है? Half of sum of parallel sides into height. पता है कि नहीं पता है? पक्का पता है? तो half of sum of parallel sides, parallel sides कौन सी है, ये और ये, है ना। तो इन दोनों का सम, यानी मेरे को क्या चाहिए, ओ ए प्लस ये वाला साइड क्या है, सी डी, है ना, इनटू हाइट। हाइट क्या होता है, तो ये जो दोनों पैरेलल के बीच में जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है, दोनों पैरेलल के बीच में परपेंडिकुलर डिस्टेंस, उसको हम हाइट बोलते हैं। तो ये वाला परपेंडिकुलर बनेगा कि ये वाला परपेंडिकुलर बनेगा? ये ऐसा क्रॉस जा रहा है ना, तो यहाँ ऑब्ट्यूज एंगल, यहाँ एक्यूट एंगल, तो ये तो परपेंडिकुलर बनेगा नहीं, परपेंडिकुलर कौन सा बनेगा, ये वाला बनेगा, यानी कि ओडी बनेगा, बराबर है, पक्का। अच्छा, अब half O A, what is O A, where is O A, O A, O A, या here it is. O A की वैल्यू कितनी है, यू निकाली थी अभी हमने पिछले वाले में ही, plus C D, where is C D, here it is. C D, C D की वैल्यू कितनी होगी हमारी, ये रही, है ना। तो सी डी कैसे निकालेंगे अपन, ये सी डी बोलो या बी ओ बोलो, दोनों एक ही चीज है, है ना, इक्वल ही है। तो सी डी की जगह हम बी ओ की वैल्यू डाल सकते हैं, तो बी ओ की वैल्यू कैसे मिलेगी हमको, तो बी पर जो वैल्यू है यानी कि वी, है ना, और उसमें से माइनस करेंगे अपन ये वाली वैल्यू यानी कितनी है, जीरो, है ना, ओ वाली वैल्यू यानी कि जीरो, तो वी माइनस जीरो, है ना, तो कितना आएगा, वी ही आएगा क्या, वी लिख दूं खाली, अच्छा, तो मेरा सी डी कितना हो गया, वी हो गया। Okay, and what about O D, where it is, ये रहा ओ डी, अपन ने पहले भी यूज किया हुआ है ओ डी को। ओ डी की वैल्यू कितनी है, टी है, right, so this is T. So S is what, half of U plus V times T, right. अच्छा, अब क्या करेंगे, अब क्या करेंगे, तो जैसा पिछली वाली इक्वेशन में हमने किया था, फिर से इसमें भी वही करना है। उसमें हमने क्या किया था, पहली वाली इक्वेशन का सहारा लिया था, यहां भी हम पहली वाली इक्वेशन का सहारा लेंगे। कैसे लेंगे देखते हैं।
तो बताओ क्या करेंगे, u प्लस वी की वैल्यू वहां से निकालूं कि t की वैल्यू वहां से निकालूं? <coughs> आपको इक्वेशन क्या बनानी है, डिस्प्लेसमेंट और वेलोसिटी की रिलेशन देनी है। इसमें टाइम इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, डिस्प्लेसमेंट और वेलोसिटी। अगर आप u प्लस वी की वैल्यू यहां से निकालने की कोशिश करो, अगर करो, वैसे मिलेगी भी नहीं, माइनस में आ जाएगा यहाँ पर, प्लस में चाहिए अपन को, तो u प्लस वैल्यू अगर कोशिश करो u प्लस वी की वैल्यू निकालने के लिए, तो ये रिप्लेस होकर t के फॉर्म में आ जाएगा, तो यहाँ इक्वेशन t में रह जाएगी और ये u भी तो उड़ जाएगा भाई, तो u भी तो हमको रखना है ना, वेलोसिटी डिस्प्लेसमेंट तो मेन है, डिस्प्लेसमेंट और वेलोसिटी चाहिए, यानी आपको क्या एलिमिनेट करना है, t यहाँ से उड़ाना है। तो t कैसे निकलेगा देखो, यही यूज कर लेते हैं अपन। देखो यहाँ से मेरे को t की वैल्यू चाहिए तो कैसे मिल जाएगी बताओ, ये a यहाँ नीचे भेज दूं, v minus u by a कर दूं तो t की वैल्यू मिलेगी मेरे को, है पक्का पक्का। चलो पहले भी इसको अपन ऐसे लिख लेते हैं, ठीक है। अच्छा ये तो लिखा ही हुआ है, सॉरी फिर से लिखने का मतलब नहीं है। तो अपन लिखते हैं क्या, फ्रॉम वन, अपन फ्रॉम वन का यूज करेंगे। वन कैसे यूज करेंगे, v equals to u plus a t होता है, तो वहां से v माइनस यू हो जाएगा कितना, ए टी, तो हमारा t कितना हो जाएगा, v minus u by a, यही होता है ना, t का वैल्यू ये है। इसको अपन इस वाली क्वेश्चन में पुटअप कर देते हैं, ठीक है, कर देते हैं पुटअप। तो अब क्या होगा, ये इसमें पुटअप किया तो s equals to half of u plus v तो था ही, t की जगह अब क्या डालेंगे अपन, v minus u by a, right, पक्का, okay. So what about this, ये u प्लस वी को मैं v प्लस यू लिख दूं, चलेगा, कोई तकलीफ तो नहीं है किसी को? हाँ, इसलिए लिख दिया ना ताकि कई लोगों को कुछ कंफ्यूजन हो जाता है, वो कंफ्यूजन ना हो। अब मैं u प्लस वी लिख के भी रख सकता था, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो देखो v plus u, v minus u क्या होगा, ये a plus b, a minus b बन रहा है क्या, bracket a plus b, bracket a minus b, so a plus b into a minus b is what, a square minus b square होता है, पता है, इतना तो पढ़ा है ना अपन ने, a minus b a plus b की वैल्यू होती है a square minus b square, तो a plus b a minus b, तो a square minus b square, ठीक है, चलेगा। जो नीचे था वो तो ऐसे ही रखा हुआ है, ये टू ए यहां ले आकर मल्टीप्लाई कर देंगे अपन, तो two a s equals to v square minus u square. देखने दो पहले ये बोर्ड में अंदर, मतलब कैमरे में रिकॉर्ड हो रहा है कि नहीं। ओके रिकॉर्ड हो रहा है, चलो कोई बात नहीं। So s is half of v square minus u square by a, so shifting this 2a towards left, we will get 2as equals to v square minus u square. So this is your third equation, right? Clear है? तो ये तीन इक्वेशन है motion की, derivation कर लिया। कई बच्चे ना ऐसे रट लेते हैं, दो तुम पूरा एक एक फिगर के साथ ऐसा लिखेंगे ना, मतलब पूरे पांच मार्क्स पक्के हैं, चार मार्क्स पक्के हैं, तीन मार्क्स पक्के हैं, जितने मार्क्स का पूछा जाए पूरा का पूरा मार्क्स उठा लेते हैं। लेकिन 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 प्रॉब्लम कहाँ है पता है, अगर कॉन्सेप्ट नहीं पता है तो न्यूमेरिकल में यूज ही करने नहीं आएगा इक्वेशन। कोई बता भी देगा ना ये ले इक्वेशन ये वाली ही यूज होगी, तो भी यूज करने नहीं आएगा, ठीक है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है पता है, जब न्यूमेरिकल आते हैं ना तो अपन को समझ ही नहीं आता है कि कौन सी इक्वेशन यूज करूं, तीन तीन इक्वेशन है, कौन सी यूज करूं, डेटा देख के पता ही नहीं चलता है कौन सी इक्वेशन यूज करूं। प्रॉब्लम वहां हो जाती है। और वो प्रॉब्लम क्यों होती है? क्योंकि हमको कॉन्सेप्ट्स नहीं पता है, ठीक है। तो जब तक कॉन्सेप्ट्स नहीं पता होंगे, सारी मेहनत पानी में। तुमने भैंस को बहुत मेहनत करके नहलाया, फिर जाके कीचड़ में लौट जाएगी, कोई मतलब नहीं निकलता। तो देखो क्या कहना चाह रहा हूं मैं, वापस वो तीन इक्वेशन लिख के आपको मैं अच्छे से समझाता हूं। मेरा कहने का जो तात्पर्य है वह क्या है बालक और बालिकाओं। देखो इक्वेशंस क्या क्या है हमारी, v equals to u plus a t and second one is u s equals to u t plus half a t square and third one was what, two a s equals to v square minus u square, ठीक है। अपन को जो क्वेश्चन में डेटा दिया रहता है, ठीक है, न्यूमेरिकल जब आएंगे अपन को जो डेटा दिया जाएगा वो डेटा देख के अपन डिसाइड करेंगे कि कौन सी इक्वेशन यूज करनी है, ठीक है। अगर आपको वेलोसिटीज दी हुई हैं दो, ठीक है, और आपको एक्सेलरेशन चाहिए और कुछ ऐसा हिंट है जिसकी वजह से आप टाइम भी निकाल सकते हो, ठीक है, आपको एक्सेलरेशन चाहिए, दो वेलोसिटीज दी हैं, टाइम भी मिल जाएगा, ठीक है, तो कैसे मिलेगा? ये इक्वेशन यूज करोगे, ये इक्वेशन यूज करोगे। आपको वेलोसिटीज दी हुई हैं, ठीक है, अगर आपको वेलोसिटीज दी हुई हैं, टाइम पता और दिया हुआ है, एक्सेलरेशन चाहिए, ठीक है, तो देखो वेलोसिटी किस किस इक्वेशन में आता है, इस इक्वेशन में भी वेलोसिटीज हैं, है ना, दो वेलोसिटीज यूज करो, है ना, एक्सेलरेशन चाहिए था आपको, ठीक है, लेकिन आपको दूसरा जो डेटा दिया है वो टाइम दिया हुआ था, डिस्प्लेसमेंट नहीं दिया हुआ था, यानी आप ये इक्वेशन यूज नहीं कर सकते। समझ में आया? एक ही इक्वेशन दिख रही है, टाइम भी है, वेलोसिटीज भी हैं, एक्सेलरेशन चाहिए, तो यही इक्वेशन यूज होगी, है ना, पक्का। अच्छा अब ये देख लो, इसमें भी टाइम और वेलोसिटी है ना, वेलोसिटी दिया हुआ है, टाइम दिया हुआ है, एक्सेलरेशन चाहिए, तो ये तो इक्वेशन काम की है। लेकिन फिर देखो इसमें एक और एक्स्ट्रा चीज है, डिस्प्लेसमेंट, तो डिस्प्लेसमेंट नहीं दिया रहेगा तो ये दोनों इक्वेशन किसी काम की नहीं है। जब तक आपको डिस्प्लेसमेंट ना दिया जाए तब तक ये दोनों इक्वेशन काम की नहीं है, ठीक है। कई बार ऐसा होता है डिस्प्लेसमेंट पूछा जाता है, डिस्प्लेसमेंट फाइंड करो, तो उस केस में आपको डिस्प्लेसमेंट पूछा जाएगा तो इस इक्वेशन में कहीं डिस्प्लेसमेंट दिख रहा है क्या, इसमें दिख रहा है क्या कहीं? तो डिस्प्लेसमेंट मिलेगा कैसे जब इसमें है ही नहीं? तो, तो डिस्प्लेसमेंट अगर फाइंड करने के लिए दिया जाए मतलब ये इक्वेशन आपके काम नहीं लगने वाली, उस केस में आपको ये दो इक्वेशन काम लगेंगी। अब इसमें से भी कौन सी काम नहीं लगेगी उसके लिए फिर डेटा चेक करना पड़ेगा, ठीक है। अगर टाइम दिया हुआ है, अगर टाइम दिया हुआ है तो ये इक्वेशन यूज होगी, और अगर वेलोसिटीज दी हुई है तो ये इक्वेशन यूज होगी, ठीक है। डिपेंड करता है वो, अपन जब अपन न्यूमेरिकल्स करेंगे तो और इससे पता चलेगा। मैं समझ रहा हूं कि बहुत सी चीजें आपको अभी समझ में नहीं आ रही होंगी, ठीक है, लेकिन फिर भी एक पिक्चर क्लियर हो रहा होगा दिमाग में, ठीक है, पिक्चर थोड़ी थोड़ी क्लियर हो रही होगी, पूरा सस्पेंस नहीं खुला है, पूरा सस्पेंस खुल जाएगा जब हम न्यूमेरिकल्स करेंगे तब, ठीक है। तो फिलहाल के लिए as of now let's finish this session, will bring the new session very soon, so I hope you will keep studying, right. पढ़ते रहो, लॉकडाउन का गलत फायदा मत उठाओ, मन लगा के पढ़ो, मेहनत करो, ठीक है। This is time for your improvement, ठीक है। आपको एक्स्ट्रा बर्डन नहीं है मेरे हिसाब से, ठीक है। और अगर आपके टीचर्स, चाहे वो स्कूल के हों, चाहे ट्यूशन के हों, चाहे जहां भी हों, वो आपके लिए एक्स्ट्रा एफर्ट्स डाल रहे हैं, वीडियोस बना रहे हैं। कई लोग ऐसे भी हैं जो जिनको मतलब नया नया एकदम पहली बार ये सब करना पड़ रहा है, काफ़ी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही है टीचर्स को, ठीक है। तो उनके साथ थोड़ा कोऑपरेट करो और पढ़ाई करो, ठीक है। और सबसे बड़ी बात, पेरेंट्स को मत परेशान करो घर पे बैठ के, ठीक है। मन लगा के पढ़ो। चलते हैं तब तक, चले चलो बंद करो भाई कैमरा, क्या है ये, बंद करो।